नमस्ते साथियों, आज जो वीडियो हम आपके सामने लेके आए हैं वो है PERFECT SPARROW HOUSE। चिड़िया जिसे गौरैया कहते हैं, अंग्रेजी में स्पैरो कहते हैं। इस चिड़िया के लिए, इस गौरैया के लिए जो घोंसला चाहिए, जो घरौंदा चाहिए, वो किस साइज का होना चाहिए, उसकी लंबाई चौड़ाई कैसी होनी चाहिए और मटेरियल क्या होना चाहिए। ये देखिए, ये लकड़े के बॉक्स है जिसके अंदर अंदर मशीनरी आती है या फल फ्रूट आते हैं। ऐसे बक्से, लकड़ी के बक्से जो है वो हमें मार्केट में पाँच दस बीस रुपए में मिल जाते हैं। इसे टेबल कटर के ऊपर हमें एक परफेक्ट साइज में काटना होता है। इस तरह का आप टेबल कटर बना सकते हैं या तो फिर आरी से भी काट सकते हैं। अभी जो हमने ये जो कट बनाया है, ये फ्रंट है घोंसले का। सबसे पहले फ्रंट और बैक वॉल जो है वो दोनों आप एक बार सही तरीके से काट लीजिए। दोनों का भी जो नाप है वो सेम होना चाहिए, मेजरमेंट। ये फ्रंट और बैक है घोंसले का। अब इसकी जो हाइट है वो नौ इंच है और चौड़ाई पाँच इंच है। और वो ऊपर जो ट्रायंगल देख रहे हैं आप, उसकी हाइट है टू पॉइंट फाइव। इस तरह से आप पहले बना लीजिए फ्रंट बैक। ये है छत की साइज, जो स्लैब उसके ऊपर हम लेने वाले हैं उसका साइज है पाँच इंच बाय साढ़े छः इंच और दूसरा है पाँच इंच बाय छः इंच, जो स्लैब आने वाला है ऊपर का। अब ये साइड वाला है लेफ्ट एंड राइट, पाँच बाय साढ़े छः इंच का फ्रंट है, उसके बाद में छत है और उसके बाद में साइड वॉल। ये साइड वॉल की साइज है और उसको क्रॉस कटिंग कर लेना है क्योंकि ऊपर से जो हमारा छत है वो क्रॉस में आने वाला है, उसमें दिक्कत ना आए खिला ठोकते हुए। इस तरह से उसको मराठी में, हिंदी में उसे चप्पस कहते हैं। ऐसे क्रॉस कटिंग कर लीजिए पौन इंच से ज़्यादा, लगभग एक इंच के आसपास। उसके बाद हम पहले राइट वॉल फ्रंट को पेस्ट कर रहे हैं। फेविकॉल से पेस्ट करके उसे खिले से ठोक देना है। तीन या चार खिले हमें उसके अंदर जड़ना है। खिले का जो साइज है वो एक इंच लंबाई होना चाहिए और मोटाई सत्रह एम एम, सत्रह नंबर का खिला आता है। सत्रह नंबर के खिले से आप ये सब जोड़ सकते हैं। ये अभी साइड वॉल फ्रंट को लगाना चालू है।
ये जो सब लकड़ी है मार्केट में मिल जाती है, इजीली मिल जाती है, सब वेस्ट मटेरियल है, हमें कोई स्पेशल उसका परचेसिंग नहीं करना है। अब ये लेफ़्ट साइड की वॉल है, लेफ़्ट एंड राइट साइड दोनों हम किले से ठोक लिए। उसके बाद फेविकॉल लगा के बैक वॉल जो है वो हमें पेस्ट करना है और उसके अंदर खिले जड़ देना है। हमारे जो औजार है वो हम सही ढंग से यूज़ करें। कोई हमें हथौड़ी या खिला इसे जख्म न हो पाए, सावधानी से काम करें। ये हमारा वर्कशॉप है। अब ये ऊपर की छत, छत के दोनों वाल जो है, जो पाँच बाय साढ़े छः इंच और एक है पाँच बाय छः इंच का। अब ये उसके ऊपर हमने फेविकॉल लगा के पेस्ट कर लिया है। अब इसके अंदर भी हमें खिले जड़ना है फेविकॉल लगा के। ये देखिए बोथ साइड इसका पेस्टिंग हो चुका है। अब इसके अंदर जो खिला है वो भी सत्रह नंबर का ही खिला है, एक इंच लंबाई है। हमारे सीमेंट के घर होने की वजह से चिड़िया को उसके अंदर घोंसला बनाने के लिए जगह नहीं मिल पाती और इसी वजह से चिड़ियों की संख्या में कमी आ गई है। उस कमी को दूर करने के लिए और चिड़ियों की संख्या में बढ़त होने के लिए हमें ऐसे कृत्रिम आर्टिफिशियल परफेक्ट हाउसेस बनाना है। ये देखिए हमने एक स्टिकर बना लिया है जिसके ऊपर हमारा स्लोगन है, हमारा टाइटल है, हमारी संस्था का नाम है चिवताई घरकुल योजना, जिसे हिंदी में गौरैया आवास योजना, स्पैरो सेव स्पैरो प्रोजेक्ट। ये पिछले सत्रह सालों से चल रहा है। मैं स्वयं संजय गुरव इसे बनाता हूँ, इसमें कोई मजदूरी नहीं। अब इसके अंदर जो चिड़िया को आने जाने के लिए जो होल है वो बना लिया है। ये टांगने के लिए एक हुक लगा दी है। अब देखिए इसकी चौड़ाई साइड वाल लगाने के बाद में नौ बाय छः इंच की हो जाएंगी और ये साइड वाल है पाँच बाय साढ़े छः। इस तरह से ये हमारा घोंसला तैयार हो गया है।
ये सामने दो लकड़ियाँ लगा दी है चिड़िया को बैठने के लिए। जब उसके बच्चों को वो दाना चुगाती है और ये जो होल है ये 1.5 इंच का है, इसका डायमीटर 1.5 होना चाहिए, उससे ज़्यादा नहीं और उससे कम भी नहीं। ये देखिए, लगाते ही चिड़ियों का आना जाना चालू हो गया है। अगर आपको हमारा ये प्रोजेक्ट पसंद आ गया है, अगर आप इस प्रोजेक्ट में शामिल होना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक इस वीडियो को पहुंचाने के लिए आप हमारी मदद करेंगे, ऐसी मैं आशा रखता हूं। हमारे चैनल पर ऐसे वीडियो देखने के लिए ज़रूर ज़रूर हमारे इस वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद। मुझे आशा है आप इस प्रोजेक्ट में शामिल हो जाओगे। गौरैया आवास योजना आप भी अपने गांव में शुरू करोगे। एक तो भी घोंसला आप अपने आंगन में लगाओगे। Thank you, फिर मिलेंगे।